नमस्कार, बालाजी फैशन बुटीक चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं kurti cutting करना बताऊंगा आपको। ये मैंने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि फोल्ड कपड़े को कैसे बिछाना है। हिप जैसे कि हमारी है बाईस इंच, यानी टोटल चौवालीस इंच, उसका आधा हो जाएगा बाईस इंच। बाईस को उसका आधा हो जाएगा फिर ग्यारह इंच, इसमें हम दो ऐड कर लेंगे मार्जिन के लिए, तो हमारा टोटल हो जाएगा ये तेरह इंच। तो हमें तेरह इंच पर पीछे की साइड से जहाँ से दिख रहा होगा आपको तेरह तेरह इंच पर निशान लगाने हैं कन्नी की तरफ से। नीचे तक हम तेरह तेरह इंच के इस पर निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद इसको यहीं से हम फोल्ड कर देंगे। ये मैंने दोनों पल्ले एक साथ काट के दिखा रहा हूँ आपको, दोनों पल्ले एक साथ कटेंगे इसमें। सबसे पहले हम एक लाइन ऊपर खींच लेंगे, उसके बाद हम नीचे की तरफ निशान लगाएंगे मुड्ढे का साढ़े छः इंच पर। उसके बाद हमें कमर का निशान लगाना है पंद्रह इंच पर और हिप का निशान लगाएंगे इक्कीस इंच पर। उसके बाद हमारी लेंथ जो है वो फोर्टी फाइव इंच है, तो फोर्टी फाइव इंच पर निशान लगा लेंगे एक, और जो नीचे मार्जिन आपको दिख रहा होगा वो तुरपाई में चला जाएगा। ढाई या तीन इंच का आप मार्जिन रख सकते हैं। अब तीरा हम रखना है साढ़े छः इंच, क्योंकि गला पीछे का सात इंच का है, इसलिए हमें साढ़े छः इंच रखेंगे। नीचे का फ्रंट जो तीरा होता है वो हमें आधा इंच पीछे खिसकाना है, यानी कि छः इंच रखना है, और इन लाइन को आपस में मिला देंगे। इसके बाद हमें चेस्ट रखनी है। चेस्ट हमारी चौवालीस इंच है, चौवालीस का चौथाई हिस्सा हो जाएगा ग्यारह इंच। कमर जो है हमारी वो है अड़तीस इंच, उसका चौथा हिस्सा हो जाएगा साढ़े नौ इंच। हिप लाइन जो है वो भी चौवालीस इंच है, उसका चौथा हिस्सा हो जाएगा ग्यारह इंच। अब हमें दामन रखना है। दामन जो है वो आधा इंच एक्स्ट्रा रखते हैं हमेशा। अगर कोई स्ट्रेट चाहता है तो स्ट्रेट रख सकते हैं, वरना आप आधा इंच एक्स्ट्रा कर दें। आधा इंच मतलब साढ़े ग्यारह इंच। अब इन निशानों को आपस में मिला देंगे। अब हम इसमें आर्म होल का शेप देंगे। ये जो सीधी लाइन है इसका आप आधे से ज़्यादा ले लेंगे। जैसे कि हमारा साढ़े छः इंच आर्म होल की लेंथ है, तो इसमें हम आधे ज़्यादा मतलब कि चार साढ़े तीन इंच ले लें, ले लेंगे और इसमें शेप दे देंगे। और ये जो गड्ढा वाला हिस्सा है इसमें आप एक इंच से लेकर के डेढ़ इंच तक रख सकते हैं, इससे ज़्यादा ना रखें। दबाव के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगा देता हूँ और सेब पट्टे की मदद से हम डेढ़ डेढ़ इंच के हिसाब से इस पर मार्जिन के लिए निशान लगा लेंगे।
अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने ये कटिंग कर ली है, दोनों पल्लों की एक साथ कटिंग की है। फ्रंट वाले पल्ले को हम अलग निकाल लेंगे, बैक वाले पल्ले को अलग निकाल लेंगे। बैक वाले को तो मैंने एक्स्ट्रा ही काटा है, आधा इंच एक्स्ट्रा। फ्रंट वाले पल्ले में जो है, जो ये मार्जिन दिख रहा होगा आपको, इसको हम एक बराबर कर लेंगे। इसकी मैं कटिंग कर लेता हूँ। तो हमारे फ्रंट के और बैक के पल्ले कट चुके हैं। आपको फ्रंट के पल्ले में और बैक के पल्ले में आर्मोल में आधा इंच का मार्जिन देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है। अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। अब देख लीजिए, अब डबल फोल्ड कपड़ा है ये, तो इसमें हमारा आर्मोल नहीं निकल पाएगा, इसलिए हम थोड़ा सा पीछे को रख लेंगे इसको। सबसे पहले हम निशान लगाएंगे तीन इंच पर, फिर हम स्लीव्स की लंबाई लगाएंगे अट्ठारह इंच पर और एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए, आधा इंच नीचे आधा इंच ऊपर। इस वाले निशान को हम सीधा कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर चौवालीस चेस्ट है, तो उसको हम पाँच से भाग करेंगे तो आ जाएगा आपका फोर्टी फाइव नाइन इंच, यानी कि नाइन, नाइन इंच के समथिंग। तो नाइन इंच पर मुड्ढे का निशान लगाएंगे। ऊपर हमें दस इंच पोनी रखनी है तो पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। इन निशानों को आपस में मिला देंगे। और डेढ़ इंच के लिए अलग से मार्जिन रख लेंगे दबाव में और मुड्ढे का हल्का हल्का शेप दे देंगे। तो मैं स्लीव्स की कटिंग कर ली है। ये मार्जिन जो बच रहा है कपड़ा, इसमें अलग से कपड़ा लगा के इसमें जोड़ लगा लेंगे इस टाइप से। तो फ्रेंड्स, हमारे स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। इसी टाइप से आपको सूट की कटिंग करनी है, यही पैटर्न अपनाना है। अगर आपका नेक डीप है, सात इंच है, यानी कि छः सात आठ, तो आपको यही पैटर्न अपनाना है।